हलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका मैजिक बुले इस्ट्री चैनल पर आज हम बात करने माले हैं कैसे पॉइंट की जिसे जानने के बाद आप बहुत ही आश्च चकित होने माले हो यदि मैं बोलू फ्रेंट्स टू प्लस टू इसकल टू फोर तो यह एक कामन सी बात हो भी प्लस टू इसकल टू फाइब कैसे हो सकता है लेकिन आज मैं आप लोगों को टू प्लस टू इसकल टू फाइब करकर दिखाने वाला हूं बिल्कुल जैनुएन तरीके से इसको जानने के बात अपने फ्रेंट को भी आश्च चेकित कर सकते हो तो आप इंड तक जरूर देखिए 4-4 is equal to 0 और 10-10 is equal to 0 यह तो एक नार्मल सी बात है जिसको आप जानते हैं और इसी का यूज़ करकर आज का यह 2 प्लस 2 is equal to 5 हम लोग प्रूब करने माले हैं देखिए 10-10 is equal to 4-4 क्योंकि दोनों के equal 0 है तो यह दो आपस में equal होंगे और इसके बाद हम लोग देखिने माले है 5 यह दि हम कामन लेते हैं 10-10 में से तो कोस्टक में 2-2 और equal में हम लोग करेंगे 4 को हम लोग लिख सकते हैं 2 का square और minus है तो minus फिर 4 को हम लिख सकते हैं 2 का square और इसके बाद देखिए a square minus b square is equal to हता है एक कोस्टक में a plus b और दूसरे कोस्टक में a minus b एक common formula है जिसका आप लोग यूज करते होंगे अपने study related problem में जिसे हम लगता है सभी लोग जानते ही होंगे तो इसका हम लोग यूज करने माले हैं देखे जन्स आगे देखते हैं आप 5 है कोश्टक में 2 minus two मैनस नोग लिख सकते हैं इसके भाद हम लोग दीकने माल है इधर 5 माइनस 2 मैनस में 2 मैनस व्हाएं इसके डिवाइड होकर कड़ जाएगा तो हमारे पास बचेगा टू प्लस टू बच जाएगा और फाइब बच जाएगा तो इस प्रकार टू प्लस टू इसकल्डू फाइब प्रूब्ड हुगा तो हैना एक इंट्रेस्टिंग पॉइंट दोस्तों आप लोग बचपन से ही पढ़ते आ रहे होंगे टू प्लस टू इसकल्डू फाइब प्रूब करकर दिखाया जो बिल्कुल ही जेन्मीन तरीके से यदि दोस्तों आपको यह वीडियो नई समझ में आया होगा अच्छे से तो दोबारा देख लिजेगा और यदि आप ऐसे इंट्रेस्टिंग पॉइंट जाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा यदि वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दिजेगा और हाँ आपने फ्रेंड्स के भी इस वीडियो को सेर जरूर क किजेगा धन्यवाद दोस्तों